सब्सक्राइब करें टेक्निकल लर्ण चैनल को लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाईए हलो दोस्तो मेरा नाम वी पुल सिंग और आप देखे रहे हैं मेरा यूटूब चैनल टेक्निकल लर्ण आपका मेरे यूटूब चैनल में स्वागत है तो दोस्तो आज हम बात करेंगे कि अगर आपका फोन खो जाता है तो आप उसे आसानी से बैठे अप दूसरे फोन के मदद से कैसे उसको खो सकते हैं तो आए बात करते हैं तो दोस्तो अगर आप में चैनल पे निव वीवर्स हैं तो सस्क्राइब करके बेल आइकन दबाद है तो आजे बात करते हैं तो दोस्तो आप जानते हैं कि अगर आपका फोन कहीं गाइब हो जाता है तो कंप्लेंड करवाते हैं और उसो खोजने में दो चार दस दिन लग जाते हैं तो आपको एक एजी तरीका बताऊंगा कि आप अपने फोन में एक सेटिंग आउन कर दें जिसको खोजने में आपको बहुत आसानी हो जाएगी तो यह सेटिंग आउन करने के बाद आप अपने फोन को करनेट कर देंगे अपने PC या दूसरे फोन से तो आपको फोन खोजने बहुत ही एजी हो जाएगा और वो जल्दी से मिल लाएगा आपको पता चलाएगा कि आपका फोन कहां पे है और किस किस एरिया में है तो आपको setting enable करनी होगी तो आए दिखा देता हूं आपको तो देखिए नहीं दोस्तों फोन में सबसे पहले setting on कर लेते हैं फिर swipe up करके more setting को open कर लेते हैं more setting open करने वाद security open कर लेते हैं फिर यहां देख रहां find my device उसको को आन करना है और फिर यहां पे हम दोगों को nai device manager आन करना है तो ब्लू टीक है तो थीक है अगर नहीं है तो टीक कर दीजिए और यहां से open करने वाद आपको दिख़र है deactivate और activate यहां से deactivate और activate कर सकते हैं ताकि फोन को आप आप अपने फोन को कहीं से भी खोच पाएंगे अपने फोन को कहीं से भी खोच पाएंगे अपने पीसी या अपने लैप टॉप या अपने दूसरे फोन से अपने खोई हुए फोन को करने के बाद खोच पाएंगे तो बिल्कुल आसान तरीका होगा दोस्तों इस सेटिंग को इनेबल कर दें तब ही आप खोश पाएंगे दरवाज नहीं खोश पाएंगे तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो सस्क्राइब कर दीजेगा और बेल आइकन दबा दीजे क्योंकि मैं अपने चैनल पर लाते रहता हूं ऐस